कि आप देख रहे हैं लाइफ जी ओ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए कैसे आप लोग उमीद है आप सब लोग अच्छे होंगे दोस्तों बहुत बढ़ी खुसकवरी है, बहुत ही बढ़ी है, उम्मीद से विए कहीं जाना है, आप सोच रहे होंगे क्या खुसकवरी है, बहुत खुसकवरी यह है, कि धिली के सरकारी सुकूलों के बच्चे भी अब अपना स्टार्ट अप्स की पदरसर नहीं लगाने जा ह helemaal उंमीद से कहीं जादा वी सोचा था हमने कभी कि सरकार के स्कूल इतना अच्छ हो जाएंगे कोई गोर्मेंट स्कूल कि वही कोई को जिसमें प्ढ़े हैं आप पड़े हो हमारे जैसे पता नहीं कितने लोग इसमें पड़े वह हैं पहले हैं कि फैले के स्कूल कि साफ दिखता हैं अंतर पूरा सकूल का इंफार्स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है भई वासका खबर पढ़के एक तुम दिल खुस हो गया सरकारी सुकूलों में चलाए जा रहे बिजनेस ब्लाश्टर प्रोग्राम में पचास हजार स्टार्ट अप में से एक हजार स्टार्ट अप को चुना गया और अब सो से जादा बिजनेस आइडिया को एक बड़े इवेंट में पदरसित किया जाएगा दिली सरकार के और से पांच मर्च को त्यागराज स्टेडियम में बिजनेस ब्लाश्टर इन्वेस्टमेंट्स मीट एंड एक्सपो का आयूजन किया जाएगा जहां पर देश बर से इन्वेस्टर आकर इन बिजनेस आइडियाज में निवेस कर सकेंगे दिली सरकार की इस जोजना के तहत इन छोटे बिजनेस स्टार्स को अपने स्टार्टप के लिए तो इन्वेस्टमेंट मिलेगा ही साथ ही इन इस्टूडेंट को दिली सरकार की यूनिवर्सिटी एनस यूटी, डिएस एउ, डिटू यू और अन्य में बीबीए प्रोग्राम में सीधे दाखिला लेने का मोका भी मिलेगा, बई हुआ उपुमक्खे मंतरी मनीश सौधिया ने सौमार को प्रेंस कॉनफरेंस में बताया, कि दिली सरकार के सकुलों में पढ़ने वाले इस्टूडेंट के बिजनिस आइडिया जिसे निवेसक बहुत परभावित हुए हैं, अब तक इन आइडिया जिको बारा करोड रुपे से अध बड़ी बात है, पांच मार्च को होने वाले बिजनिस बलाश्टर इन्वेस्टमेंट स्वीट एंड एक्सपो में निवेसकों को आमंतरित करते वे, उपुमक्खे मंतरी ने कहा, कि इस कारिकर में आकर देखना चाहिए, कि भविस्ते के टाटा, दिरला, इन्फोसीस, फेस से सुरुआत कर रहे हैं, साथ ही इनके बिजनिस आइडियाज में निवेस कर उनका होसला बढ़ाए, जो निवेस भी नहीं करना चाहता, वो लोग भी इसमें एक्सपो में आकर देखें, कि सरकारी सुकूलों के ग्यार्मी, बार्मी के बच्चों को एक मौका देना भर से, म मुख्य मंतरी ने कहा कि बिजनिस बलाश्टर्स प्रोग्राम विस्व के सबसे बड़े स्टार्टप प्रोग्राम में से एक है, जहां दिली सरकार के सुकूलों के तीन लाग से अधिक बच्चों ने 51 हजार से ज्याद़ टीमें बनाई, और उन्हें 60 करोड रुपे की सीड मनी दी गई है, वही वहाँ, इन में से ज्यादतर टीम्स ने भी लाव कमाया, और जिस टीम ने प्रॉफिट नहीं भी कमाया, तो उन में अंत्रिपन्योर्शिप माइंड सेट का विकास हुआ है, कारिकरम के पहले पढ़ाओ में सकूल जोर्नल डिस्ट्रिक्ट लेवल पर इन 21,000 प्लश टीम में से विबिन विश्यसग्यों की मदल से 1000 टीम्स का चेन किया गया है, है ना बहुत बड़ी ख़बर, अब तो लगने लगा है कि कम से कम दिल्ली के सरकारी सुकूल के जो बच्चे उसमें पढ़ रहे हैं, उनका बहुत उजवल होना है, और आने वाले स साइन्टेश्ट, इंजिनियर्स यह सब की भरमार हो जाएगी दिल्ली में, और सायद बेरोजगारी की समस्या दो बिल्कुली दूर हो जाए, क्योंकि जब इतने स्टार्ट अप्स हो जाएंगे, तो उनको उनमें काम करने के लिए फिर अच्छे करमचारी भी चाहिए, ट् इंतियार क्या, अब तो त्याग्राज स्टेडी में जाएंगे पांच तारीक को, और देखते हैं क्या क्या स्टार्ट अप से बच्चों का, तो इसी पर एक किसा भी आदा रहा है, छोटा से मैं आपको सोच रहा हो सुना ही दूँ, किसा यह है कि एक बार 2015 की बात है, उसमे पट्टी बंदी हुई थी, अब मैंने फिर भी फटक से बोला सर नमस्कार और हाथ आगे बढ़ाया, तो उन्होंने भी लपक के मेरा आथ पकड़ लिया, दर्द भी बहुत ज्यादा हुआ लेकिन दर्द की परवानी की, क्योंकि मुझे उनसे मिलना था बहुत जरूरी बा मैं क्या बात करूंगा, मेरी बात ही है, कि सरकारी स्कूल के जो पढ़ाई लिखाई है, बहुत ही बेकार हो चुकी है, सरकारी स्कूलों का आली तना गंदा हो चुका है, कि बच्चे पढ़ाई कम करते हैं, इदर उदर घूमते हैं, फिरते हैं, और सरकारी स्कूलों में बि कि बिल्कुल देंगे और मैंने गाए शर्कारी स्पूलों का हल अच्छा नहीं है कि अच्छा आप इंज्वाई करो फिर इस बारे में हम जरूर सोचेंगे और कड़के दिखाएंगे त्था थैंक्यों सर पसितना ही मेरे को कहना था और बाहर आ गया अब मैं सोच रहा मैंने का पता नहीं मेरी बास उनकों ने कैसा लगा कैसा ने लगा वहां जाने पर मुझे एक उम्मीद से जगी कि यार आप सब कुछ बदलने वाला है और साहित बदल भी जाए लेकर बदल गया और बदल चुका है तो यही थी छोटी सी वीडियो कैसे लग यहीं